नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Swadesh Ki Baat में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के हाथरस ज़िले में जो एक अघोषित लॉकडाउन लगाया गया था वो अब उठा लिया गया है। यानी जो पीड़िता है उसके परिवार वालों से लोग अब मिल सकते हैं। हालांकि पहले जो है इस तरह का परमिशन नहीं था और जब लोग जा रहे थे मिलने के लिए तो उन्हें रोका गया था, उन्हें किसी भी कीमत पर परिवार वालों से मिलने नहीं दिया गया था। इसमें विरोधी दल के नेता राहुल गांधी, प्रियंका गांधी भी थी। इसके अलावा पत्रकारों को भी रोका गया था, किंतु अब वो लॉकडाउन हटा लिया गया है और मिल सकते हैं लोग पीड़िता के परिवार वालों से। तो जब पीड़िता के परिवार वालों से लोगों ने मुलाकात की, मीडिया वालों ने भी मुलाकात की, तो कई सारी बातें ऐसी उभर कर आई जो हमें बहुत कुछ बतलाती हैं कि इस पूरे मामले में जो है सरकार का रुख जो है हमें पता चलता है। तो मीडिया ने जब पीड़िता के परिवार वालों से यह पूछा कि अपने आपने अभी तक कोई कानूनी सलाह क्यों नहीं ली, कानूनी सलाहकार क्यों नहीं है आपका अभी तक, तो पीड़िता के भाई ने जवाब दिया कि जो निर्भया केस की वकील थी वे हमसे संपर्क करना चाह रही थी, वे हमसे मिलना चाह रही थी, लेकिन पुलिस ने हमें आने नहीं, उन्हें आने नहीं दिया हमारे पास। और ये कैसे उम्मीद की जा रही है अब हमसे कि हम बिना किसी कानूनी सलाहकार के उन चार आरोपियों के खिलाफ लड़ते। वहीं फिर जब उनके भाई से पूछा गया कि आप ये नार्को टेस्ट से इनकार क्यों कर रहे हैं, तो उनके भाई का ये कहना है कि हम अपनी बहन के लिए न्याय चाहते हैं, हमें इस टेस्ट से गुजरने की ज़रूरत ही क्या है। क्या सरकार हर पीड़ित परिवार वालों को इस तरह के टेस्ट के गुजरने के लिए बाध्य करती है? फिर इसकी ज़रूरत ही क्या है, हमारे हमें हमारे ऊपर करने की ज़रूरत क्या है? वहीं जो है आरोपी के एक रिश्तेदार हरिओम हैं, उनका कहना है कि हम जल्द से जल्द चाहते हैं कि ये नार्को टेस्ट हो जाए ताकि सच सबके सामने आए। अगर वे दोषी हैं तो जो स, कानून उचित समझे उन्हें सज़ा दे, किंतु यदि वे निर्दोष हैं तो उन्हें अपना जीवन जीने का पूरा अधिकार है, उन्हें मौका मिलना चाहिए। वहीं जब फिर बातचीत की गई पीड़िता के परिवार वालों से, तो उनके भाई जो है, बड़े भाई, उन्होंने डीएम हाथरस के डीएम पर आरोप लगाते हुए कहा कि डीएम जो है हमें बार बार धमका रहे हैं। पहली बार जब वे हमें धमकाने के लिए आए थे तो मेरे चचेरे भाई ने वीडियो शूट कर लिया था और वीडियो वायरल हो गया था। तो उसके बाद वे फिर दोबारा आए और उन्होंने हमें धमकी दी कि वे जो है हमारा फ़ोन ज़ब्त कर लेंगे। यह कहते हुए उन्होंने हमसे हमारा फ़ोन जो है मांगा, लेकिन हमने अपना फ़ोन उन्हें नहीं दिया। उन्होंने यह भी कहा कि हम जानते हैं कि हम लोगों ने जो है मीडिया से क्या कहा है वे जानते हैं सब कुछ। हमें डर है कि हमारा फ़ोन टैप किया जा रहा है। इसके बाद पीड़िता की भाभी ने भी डीएम पर आरोप लगाते हुए कहा कि डीएम जो है वो कह रहे थे हमें कि सरकार द्वारा जो हमें मुआवजा मिल रहा है, जो क्षतिपूर्ति मिल रही है, उससे हमें खुश हो जाना चाहिए और जो है शांत बैठ जाना चाहिए। और साथ-साथ ये भी कहा था डीएम ने कि मीडिया वालों के जाते ही ये केस रफा दफा हो जाएगा। तो ये पूरा जो घटनाक्रम है, इस पूरे घटनाक्रम को देखकर हमें क्या एहसास होता है? साफ-साफ ये दिखती है छवि कि उत्तर प्रदेश की सरकार जो है आरोपियों को बचाने की कोशिश कर रही है। डीएम पूरी तरह से इन्वॉल्व हैं उसमें, और पूरा जो घटनाक्रम है जिस तरह से शुरू से ही चल रही है चीज़ें, पीड़िता के सबसे पहले तो पीड़िता को लेकर के कोई सीरियस कार्रवाई होती नहीं है, उसकी मौत हो जाती है तो उसकी लाश को चुपके से जला दिया जाता है, वो भी पेट्रोल डालकर। और जब ये जो अभी सरकार जो है घोषणा कर रही है कि ये नार्को टेस्ट किया जाएगा, सीबीआई जांच करवाई जाएगी, इन सब से परिवार वालों का इनकार हो रहा है, वो इनकार कर रहे हैं। इसके पीछे सीधा सा कारण है, अभी वर्तमान में हमने हाल फिलहाल में देखा कि जो है बाबरी मस्जिद विध्वंस मामले में जो सीबीआई की स्पेशल बेंच थी उसने जो फैसला दिया है, ये फैसला पूरे देश को सख्ते में डाल दिया है इसने। सीबीआई की विश्वसनीयता अब जो है वो संदेह के घेरे में है। लोगों को अब किसी सरकारी एजेंसी के ऊपर विश्वास नहीं रह गया है, पीड़िता के परिवार वालों को भी विश्वास नहीं है। इसलिए वे कह रहे हैं कि ये सब जांच से हम नहीं गुजरेंगे, हमें न्याय चाहिए, आप लोग जांच कीजिए, आरोपियों की जांच होनी चाहिए ना आरोप लगाने वालों के की जांच हो कि हाँ भाई उनको जो है नार्को टेस्ट से गुजरना होगा। आप चीज़ों को ढूंढिए, बातों को मद्देनज़र रखते हुए जो है प्रमाण आप देखिए, खोजिए। तो ये पूरा जो है घटनाक्रम इस रूप में चल रहा है। अभी इस केस में और क्या-क्या मोड़ आएंगे ये हम आगे देखेंगे, क्या होता है उसके आधार पर अगली वीडियो होगी। धन्यवाद।